Hello friends, CSIR NET life sciences का LIPIDS का ये GALACTOLIPIDS एंड SPHINGOLIPIDS का टॉपिक है और हम यूनिट फर्स्ट के अंदर इसके थ्री पार्ट्स ऑलरेडी कर चुके हैं। ये है इसका PART-4। तो हम स्टार्ट करते हैं इसके PART-4 के साथ में। तो पहले पार्ट के अंदर हम लोग स्टडी कर चुके हैं LIPIDS क्या होते हैं और उनका फंक्शन क्या होता है। LIPIDS को स्ट्रक्चरल एंड स्टोरेज LIPIDS में डिवाइड किया जाता है। तो पहले हमने स्टोरेज LIPIDS पढ़े थे जिसके अंदर हमने fatty acids, glycerols and TAG ये सब हमने स्टडी किया था और, अ, वैक्सेस स्टडी किया था। और जो अभी हम पढ़ रहे हैं ये स्ट्रक्चरल LIPIDS हैं जिसके अंदर हमने कुछ मेम्ब्रेन के फॉस्फोलिपिड्स पढ़े थे। अब मेम्ब्रेन के फॉस्फोलिपिड्स के अंदर ही स्ट्रक्चरल LIPIDS में आते हैं GALACTOLIPIDS एंड स्फिंजोफॉस्फोलिपिड्स। तो इसके साथ हमारा जो स्ट्रक्चरल LIPIDS का पोर्शन है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो ये वाला हमने एक क्लासिफिकेशन देखा था। तो हम स्टार्ट करते हैं गैलेक्टो एंड सल्फोलिपिड्स के साथ में। तो ये जो GALACTOLIPIDS होते हैं ये सेकंड ग्रुप होते हैं मेम्ब्रेन LIPIDS का और इनमें एक या दो गैलेक्टोज के शुगर रेसिड्यूज प्रेजेंट हो सकते हैं। तो यूजुअली पहली दो पोजीशन पे तो वही फैटी एसिड की चेन होगी ग्लिसरॉल की बैकबोन पे, लेकिन जो थर्ड कार्बन होगा वहाँ पे जा कर के एक शुगर यूनिट अटैच हो जाती। अब GALACTOLIPIDS जो होते हैं ये कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं? ये प्लांट्स की थाइलेकॉइड की मेम्ब्रेन में ज़्यादा प्रिडोमिनेंट होते हैं। स्पेसिफिकली क्लोरोप्लास्ट के अंदर गैलेक्टोलिपिड 70 से 80% बनाते हैं और बहुत अबंडेंट होते हैं। तो जो फॉस्फेट है वो एक लिमिटिंग न्यूट्रिएंट होता है प्लांट में, इसीलिए प्लांट फॉस्फोलिपिड की जगह गैलेक्टोलिपिड से रिप्लेस कर देते हैं अपने कंटेंट को। प्लांट की मेम्ब्रेन में कुछ सल्फोलिपिड्स भी होते हैं क्योंकि उनमें सल्फोएट प्रेजेंट होता है। तो हम स्ट्रक्चर देख लेते हैं गैलेक्टोलिपिड का। ये गैलेक्टोलिपिड है, ग्लिसरॉल की बैकबोन में फर्स्ट एंड सेकंड कार्बन में दो फैटी एसिड की चेन जुड़ी हुई है, लेकिन थर्ड कार्बन पे एक शुगर यूनिट जुड़ी हुई है। क्योंकि एक ही शुगर यूनिट है तो इसे एम डी जी डी कहेंगे, यानी मोनो गैलेक्टोसाइल डाइएसाइल ग्लिसरॉल। और डी जी डी जी मतलब डाई गैलेक्टोसाइल डाइएसाइल ग्लिसरॉल, क्योंकि दो शुगर यूनिट अटैच्ड है। बॉन्ड इसमें ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड होता है। और अगर ये वाला हम देखें, ये सल्फेटेड सल्फो गैलेक्टोलिपिड है। यहाँ पे हम देख सकते हैं सिक्स्थ पोजीशन पे, सिक्स्थ कार्बन पे सल्फेट प्रेजेंट है और जो शुगर है हमारी डीऑक्सी है, six sulpho six deoxy alpha D glucopyranosyl diacyl glycerol.
अब हम देखते हैं ARCHEBACTERIAL ETHER LIPIDS. Archaebacteria के अंदर स्पेशल मेम्ब्रेन के अंदर लॉन्ग चेन के LIPIDS होते हैं। तो कितने कार्बन लंबी लॉन्ग चेन होती है? थर्टी टू कार्बन की लंबी लॉन्ग चेन होती है। और इसमें बेसिकली क्या है कि जो हाइड्रोकार्बन्स होते हैं वो एंड टू एंड लिंक्ड होते हैं ग्लिसरॉल की बैकबोन से। आर्कीबैक्टीरियल LIPIDS में डाईफाइटेनाइल टेट्रा ईथर की चेन होती है। डाईफाइटेनाइल मतलब दो फैटी एसिड की चेन, टेट्रा ईथर मतलब चार ईथर बॉन्ड, क्योंकि दो चेन है तो ग्लिसरॉल इस तरफ दोनों साइड में है ना चेन के, तो because of which वो चार ईथर बॉन्ड बनाती है अपने दोनों साइड में। डाईफाइटेनाइल जो है बेसिकली क्या होता है, ये eight five carbon isoprene group का बना हुआ होता है। ये इसका स्ट्रक्चर है। यहाँ पे हम दो ग्लिसरॉल की बैकबोन देख रहे हैं जिसमें ये डाईफाइटेनाइल की चेन है। अब ये अगर आप देखो, ये पाँच कार्बन की जो आइसोप्रीन सब यूनिट है, ऐसे आठ है, तो di five into eight is thirty two carbon, thirty two carbon की ये दो डाईफाइटेनाइल की चेन है। ग्लिसरॉल के साथ में ये ईथर बॉन्ड बना रही है दोनों साइड से, इसलिए टेट्रा ईथर इसको कहा हुआ है। फिर लेफ्ट हैंड साइड में ये शुगर से कनेक्टेड होती है, राइट हैंड साइड में फॉस्फेट के साथ में ग्लिसरॉल के साथ में कनेक्टेड होती है। तो ये जो ईथर बॉन्ड्स होते हैं ये मोर स्टेबल होते हैं हाइड्रोलाइसिस से, तो फॉस्फोलाइपेजेस इसको हाइड्रोलाइज नहीं कर सकती है और ये रेजिस्टेंट भी होते हैं हाई टेम्परेचर से। इसीलिए आर्की बैक्टीरिया जो है वो प्रेफर करते हैं कि उनके अंदर इस तरह का बॉन्ड हो। और जो फुल्ली एक्सटेंडेड फॉर्म में होते हैं ये सारे LIPIDS प्रेजेंट होते हैं। इसके अंदर ग्लिसरॉल जो है वो ईदर फॉस्फेट से लिंक हो सकता है या शुगर रेसिड्यू से हो सकता है। जनरल नेम इसका होता है जी डी जी टी, यानी glycerol di alkyl glycerol tetra ether. जो ग्लिसरॉल की मोआइटी है आर्कीबैक्टीरियल लिपिड में, वो यूबैक्टीरियल लिपिड जैसी नहीं होती। एक्चुअली दो फॉर्म्स होती हैं ग्लिसरॉल की, R form and S form. तो आर्की बैक्टीरिया में आर कॉन्फ़िगरेशन होती है, यहाँ पे आप सेकंड कार्बन पे हाइड्रोक्सिल ग्रुप को राइट हैंड साइड पे देख सकते हैं। और you bacteria या अदर हायर ऑर्गेनिजम्स में जो ग्लिसरॉल की बैकबोन लगती है वो एस कॉन्फ़िगरेशन की होती है। तो हाइड्रोक्सिल ग्रुप कहाँ पे होता है? लेफ्ट हैंड साइड पे प्रेजेंट होता है। SPHINGOLIPIDS देख लेते हैं। स्फिंजोलिपिड फोर्थ मेम्ब्रेन कैटेगरी के LIPIDS हैं। इनमें बेसिकली एक अल्कोहल होती है जिसका नाम स्फिंजोसिन होता है और उस पर एक फैटी एसिड की चेन जुड़ी हुई होती है, लेकिन वो अमाइड लिंकेज होती है। एंड then एक पोलर हेड ग्रुप ज़रूर प्रेजेंट होता है स्फिंजोलिपिड के अंदर।
तो पहला, दूसरा और तीसरा कार्बन स्फिंजोसिन मॉलिक्यूल का बिल्कुल ग्लिसरॉल के जैसे अपने आप को अरेंज करता है, और जब फैटी एसिड अटैच होता है तो अमाइड लिंकेज से अटैच होता है। ये स्ट्रक्चर आप देख सकते हो कि स्फिंजोसिन की बैकबोन है। स्फिंजोसिन हमारी अल्कोहल है, इस पे सेकेंड कार्बन जो है इस पे अटैच होती है फैटी एसिड की चेन, बट लिंकेज होती है अमाइड लिंकेज, और थर्ड कार्बन पे कोई ना कोई पोलर हेड ग्रुप, तो ये बन जाता है हमारा सीरामाइड, है ना। सीरामाइड में एक्स हाइड्रोजन होता है। हम अलग-अलग तरह के SPHINGOLIPIDS देख लेते हैं। अगर एक्स पोजीशन पे हाइड्रोजन है तो सीरामाइड है, अगर फॉस्फोकोलिन अटैच है तो स्फिंजोमाइलिन है, लेकिन अगर एक शुगर की यूनिट अटैच्ड है जैसे कि ग्लूकोज तो वो सेरिब्रोसाइड है, और अगर दो शुगर की यूनिट अटैच है तो वो ग्लोबोसाइड है। अगर ब्रांच्ड शुगर है स्पेसिफिकली जिसमें सियालिक एसिड के रेसिड्यूज है, ये एन एसिटाइल न्यूरामिनिक एसिड, तो ये गैंग्लियोसाइड है। तो तीन सब क्लासेस हो गई स्फिंजोलिपिड की, sphingomyelin, neutral glycolipids and ganglioside. Sphingomyelin में फॉस्फोकोलिन या फॉस्फोइथेनॉल अमीन होता है और उसके अंदर जो हेड ग्रुप होता है वो फॉस्फोलिपिड ही होता है। तो ये फॉस्फोलिपिड बेसिकली ये कहाँ पे प्रेजेंट होता है? स्फिंजोमाइलिन नर्व सेल्स के अंदर प्रेजेंट होता है, एक्सॉन्स के अंदर प्रेजेंट होता है। थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर देखें तो बिल्कुल फॉस्फेटिडाइल कोलिन जैसा दिखता है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं ग्लाइकोस्फिंजोलिपिड्स, जिसके अंदर शुगर यूनिट्स प्रेजेंट होती है। तो ये हम मैंने आपको बताया था सेरिब्रोसाइड में एक ही शुगर यूनिट प्रेजेंट होती है, है ना। तो गैस इसको सेरिब्रोसाइड बोलते हैं। अगर वो शुगर गैलेक्टोज है तो वो नर्वस टिश्यूज या न्यूरोनल सेल्स में प्रेजेंट होती है। अगर वो शुगर ग्लूकोज है तो वो नॉन न्यूरोनल टिश्यू में प्रेजेंट होती है। देन आता है ग्लोबोसाइड। ग्लोबोसाइड न्यूट्रल हम कह सकते हैं, ये दोनों न्यूट्रल, अ, इसमें आते हैं LIPIDS, SPHINGOLIPIDS के अंदर। ग्लोबोसाइड के अंदर दो या उससे ज़्यादा शुगर यूनिट्स प्रेजेंट हो सकती हैं। देन आते हैं gangliosides. तो सेरिब्रोसाइड, ग्लोबोसाइड तो न्यूट्रल ग्लाइकोलिपिड्स है, स्फिंजोग्लाइकोलिपिड्स है, बट इनके अंदर क्या है, क्योंकि पीएच सेवन पे इनका जो चार्ज होता है वो न्यूट्रल चार्ज होता है, इसीलिए gangliosides जो होते हैं इनके अंदर चार्ज, नेगेटिव चार्ज होता है, बिकॉज इनके अंदर एक शुगर होती है एन एसिटाइल न्यूरामिनिक एसिड, जिसको सियालिक एसिड भी बोलते हैं, जिस पे नेगेटिव चार्ज होता है। तो सियालिक एसिड एक नेगेटिव चार्ज देते हैं, इसलिए ये नेगेटिव चार्ज वाले होते हैं गैंग्लियोसाइड। ये सियालिक एसिड का स्ट्रक्चर है जो गैंग्लियोसाइड को नेगेटिव चार्ज प्रोवाइड करता है।
Ganglioside में अगर एक ही शुगर यूनिट अटैच्ड है तो वो जी एम है, दो है तो जी डी फॉर डाई, तीन है जी टी, और अगर चार है तो जी क्यू। ह्यूमन में अलग अलग तरह के SPHINGOLIPIDS मिलते हैं, सेल सरफेस रिकॉग्निशन में उनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है कि जो हमारा ब्लड ग्रुप है उसका आइडेंटिफिकेशन भी किसके बेसिस पे होता है, उसका आइडेंटिफिकेशन भी इसके बेसिस पे होता है। हमारा ये जो स्फिंगोलिपिड है जो सेल मेम्ब्रेन पे प्रेजेंट होता है, ये उसको पर्टिकुलर आइडेंटिफिकेशन देता है। जैसे ओ एंटीजन का स्ट्रक्चर आप देखो, स्फिंजोसिन की बैकबोन है, फैटी एसिड अमाइड लिंक से अटैच्ड है, शुगर कौन कौन सी प्रेजेंट है, ग्लूकोज है, गैलेक्टोज है, एन एसिटाइल न्यूरामिनिक एसिड है, गैल गैलेक्टोज है, फ्यूकोज है। ए एंटीजन का स्ट्रक्चर सेम टू सेम है, बट इसके अंदर क्या वेरिएशन होती है, इसमें एक गैलेक्टोरॉनिक एसिड और प्रेजेंट होता है। बी एंटीजन भी सेम है बट इसके अंदर एक गैलेक्टोज का रेसिड्यू भी प्रेजेंट होता है। ये भी CSIR NET में पूछा गया है कि ए, बी या ओ ब्लड ग्रुप में क्या वेरिएशन है, स्ट्रक्चरली किस शुगर की वेरिएशन है। गैंग्लियोसाइड बेसिकली सेल के आउटर साइड में प्रेजेंट होते हैं, सेल टू सेल रिकॉग्निशन में हेल्प करते हैं। और कितने तरह का गैंग्लियोसाइड, किस तरह का गैंग्लियोसाइड, ये हेल्प करता है एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में, सेल टू सेल रिकॉग्निशन में। ट्यूमर जब भी फॉर्म होता है तो न्यू तरह के gangliosides बन जाते हैं और स्पेसिफिक होते हैं, है ना, तो ये वेरिएशन उसमें देखने को मिलती जाती है। Myself doctor AARTI SHARMA from Siddhivinayak Institute of Life Sciences. कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो like, share, comment and subscribe ज़रूर करना। मैंने जो पहले PART-4 डाला था वो थोड़ा सा, अम, उसका जो प्रिंट था स्मॉल था, इसीलिए रिक्वेस्ट पे मैं वापस से PART-4 डाल रही हूँ। तो होप आप इस वीडियो को भी उसी तरह से लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करेंगे। Thank you.